नमस्कार, NewsClick में आपका स्वागत है। आज हम फिर चर्चा करेंगे जो सोमवार को हम आपके साथ करते हैं कि covid-19 की हालात देश में क्या है। दे, आइए देखते हैं पहले अंतर्राष्ट्रीय आंकड़ों पे, इसके बाद हम हमारे देश के आंकड़ों पे आएंगे। तो यहाँ अगर देखें तो हम देखेंगे कि ज्यादातर मुल्कों में कोविड का जो पहला बढ़ोतरी थी तो वो खत्म एक बार एक, एक तरफ से हुई, मतलब कम हो गया, इसके बाद फिर बढ़त हुआ। और उसी तरह अगर हम देखें तो अमेरिका में ये तीसरी दौर है जिसमें covid-19 की काफी संख्या देखने को मिल रहा है। हालांकि इस वक्त थोड़ा सा कम होने की आसार उसमें आ रहा है, पर फ्रांस जैसे मुल्क है तो उसमें काफी कम हो गया था, फिर काफी बढ़ोतरी देखने को मिल रहा है। जैसे यूके में भी है, रशिया में भी है, इटली में भी है। तो इसका मतलब ये है कि अगर हम समझें कि एक बार कम होने से शायद ये कम की तरह ही जाएगा, ऐसा नहीं है। ये घटता है, बढ़ता है, फिर घटता है, फिर बढ़ता है। यही इस एपिडेमिक महामारी का स्वरूप है। इसका मतलब कुछ जगहों पे फैल जाता है तो लोग सावधान हो जाते हैं, कम एक दूसरे से मिलते हैं, जो बीमार हैं उनको समझ लेते हैं कि अच्छा ये लोग बीमार हैं तो उसके कांटेक्ट ट्रेसिंग करके कंट्रोल कर लेते हैं। पर दूसरे जगह पर फैलने का संभावना हमेशा रहता है। और इसीलिए अगर मुल्कों की हम देखें, चार्ट्स देखें, जो covid-19 की चार्ट्स हम आपको दिखाते हैं, उस पे देखेंगे देशों की अगर स्थिति देखें तो बहुत सारे ऐसे देश है जिसकी संख्या बढ़ता घटता नजर आएगा। देखिए हम एक्टिव केसेस की चार्ट्स दिखाते हैं आपको। इस पे आप देखेंगे कि अमेरिका में पहले बढ़ा, इसके बाद थोड़ा सा घटा था, फिर जो है बढ़ रहा है, फिर थोड़ी सी कम है। न्यू केसेस की शायद चार्ट से और भी साफ हो जाएगा ये चीज। न्यू केसेस पे देखिएगा आप, पहले बढ़ा था काफी, इकतीस हजार गया, नए केस आ रहे थे पर डे, इसके बाद बीस हजार पे नीचे आ गए, इसके बाद करीब अठहत्तर हजार तक वो अमेरिका में फिगर गया था नए केसेस की। इसके बाद फिर घटा चौंतीस हजार के लगभग, अब फिर जो है बढ़ रहा है तो वो छप्पन हजार के लगभग है। पर हो सकता है कि ये भी कुछ दिन बाद फिर घट जाए, पर इसका मतलब ये नहीं है कि ये घटता ही रहेगा। हिंदुस्तान की जो चार्ट है, ग्राफ है, ये कुछ अलग रहा है। हमारा चार्ट लगातार बढ़ता जा रहा था, इसके बाद घटना शुरू हुआ है।
पर इसका मतलब नहीं है कि ये फिर अमेरिका की तरह कुछ दिन बाद नहीं बढ़ेगा। हम दिल्ली में देख चुके हैं, दिल्ली शहर में हम देख चुके हैं कि संख्या काफी बढ़ा पहले, इसके बाद घटा, इसके बाद फिर बढ़ा। तो ये जो फिगर्स है, ये देखिए, नए केसेस की फिगर्स देखते हैं, उसे ये चीज थोड़ी सी ज्यादा जल्दी साफ हो जाएगा। अब देखेंगे, ये देखिए पुणे है, बढ़ा, घटा, फिर बढ़ा, फिर घट रहा है। दिल्ली का देखें, बीच में काफी घट गया था, इसके बाद फिर बढ़ गया है, फिर घट रहा है, हो सकता फिर बढ़े। तो इसीलिए अगर हम समझें कि महामारी एक बार घटना शुरू हो जाता तो घटता ही रहेगा, ऐसा नहीं है। साफ है दूसरे मुल्कों से और हमारे खुद देशों, हमारे खुद की मुल्क में शहरों की और स्टेट्स की हालात देखते हुए ये बढ़ता घटता जाएगा। इसीलिए जो आज अखबार में सरकारी सूत्रों से कहा गया है कि ये आसार ये है, आशा ये है कि जनवरी फरवरी तक एकदम घट जाएगा, इसका कोई बेसिस नहीं है। कम से कम आज घट रहा है, इससे साबित नहीं होता ये घटता ही रहेगा। तो ये तो रही महामारी की जो डायनामिक्स है उसकी बात। और ये इसीलिए है कि अभी भी जितने प्रतिशत लोग को हर्ड इम्यूनिटी होने के लिए इन्फेक्टेड होना चाहिए, उससे काफी कम फिगर्स है। आपके शरीर में एंटीबॉडीज है, covid-19 की इन्फेक्शन अगर होगा तो उससे आप जूझ सकते हैं क्योंकि आपके शरीर में इसकी एंटीबॉडीज है। तो ये एंटीबॉडीज कितने लोगों में होनी चाहिए जिससे हम कह सकते हैं हर्ड इम्यूनिटी एक करीब 60% लोगों के पास अगर होता है, साठ से साठ से 70%, तब हम कह सकते हैं हर्ड इम्यूनिटी है, तो इसीलिए बीमारी रुक जाएगी। पर इस वक्त अगर फिगर्स देखें तो सबसे ज्यादा जो इन्फेक्टेड जगहों हैं वहां के जो सेरो सर्वे, जो खून की सर्वे से एंटीबॉडी हम निकालते हैं, उससे जो हमने देखा है कि 30% से ज्यादा इस तरह से बहुत कम जगहों पे ऐसा है। आमतौर भारतवर्ष के तौर पे अगर हम लें, एवरेज करें, तो सेरो सर्वे से 5 से 6% से ज्यादा लोग इस वक्त इस पे इन्फेक्टेड या इनके शरीर में एंटीबॉडीज नहीं है। इसका मतलब हर्ड इम्यूनिटी से हम बहुत दूर हैं और इसीलिए एक उतार चढ़ाव फिगर्स की होती रहेगी। एक जगह बीमारी कंट्रोल में आएगी तो शायद और एक जगह शुरू हो जाएगी। और हमारी जो स्टेट्स की चार्ट है उस पर आप देखेंगे, हम पहले भी दिखा चुके हैं स्टेट्स की चार्ट, उस पर आप देखेंगे कि जो केसेस है, टोटल केसेस हैं, अगर हम टोटल केसेस की फिगर्स देखते हैं ऑल इंडिया लेवल पे स्टेट्स में देखेंगे कि दक्षिण भारत में संख्या काफी ज्यादा है और उत्तर भारत में उत्तर प्रदेश और वेस्ट बंगाल का अगर उत्तर भारत में गिने तो वेस्ट बंगाल में फिगर्स हैं, पर अभी दूसरे जगहों पे इतना बढ़ा नहीं है। इसका मतलब नहीं कि ये यहाँ नहीं बढ़ेगा, बल्कि किसी भी वक्त बढ़ सकता है। दिल्ली तो खैर अलग है, शहर है, पर ये मतलब है कि कहीं कहाँ पर कितना बढ़ेगा इसका गारंटी हम नहीं दे सकते कि पहले था अब घट रहा है, इसका मतलब और नहीं बढ़ेगा, ये नहीं है। डिस्ट्रिक्ट वाइज अगर फिगर्स को देखेंगे उससे और भी साफ हो जाएगा। तो देखेंगे महाराष्ट्र काफी आगे रहा है, इसके बाद तेलंगाना, ये एक्टिव केसेस की बात हम कर रहे हैं इस वक्त। और इसके बाद अगर देखें तो उत्तर भारत में उस तरह से बढ़ोतरी नहीं है, उस तरह से आपके केसेस, एक्टिव केसेस नहीं दिखाई पड़ रहा है, पर दक्षिण भारत में काफी केसेस निकल चुके हैं। पर ये मतलब नहीं है कि उत्तर भारत में फैलेगा नहीं, क्योंकि वहां पहले भी कुछ जगहों पे फैला है और किसी भी वक्त वो चीज वापस आ सकती है। यही अमेरिका के केस में हम देख रहे हैं, यूरोप में भी देख रहे हैं। इसीलिए कोई इसमें हमारी कॉम्प्लेसेंसी नहीं होनी चाहिए कि हमारे यहाँ फिर नहीं फैलेगा। मैं इसलिए दो चीज इसके आपके सामने रखना चाहूंगा। एक तो यह है कि हमारे यहाँ पर एक कोविड फैटीग भी है, लोग कह रहे हैं बहुत हो गया, होने दो, देखी जाएगी, और मास्क पहनना, सामाजिक दूरी बरकरार रखना, ये जो कहते हैं सुपर स्पीड स्प्रेडर इवेंट, इकट्ठा क्लोज डोर में न होना, ये सब हम धीरे धीरे छोड़ रहे हैं। कुछ सरकारी कदमों भी ऐसे हैं कि रेस्टोरेंट्स, बार्स, सिनेमा हॉल्स खोलने की बात हो रही है। तो इन सब में यह चीज है कि आपको सुपर स्प्रेडर इवेंट्स इकट्ठा बहुत लोग अगर होंगे क्लोज डोर में खास तौर से, तो संख्या फिर बढ़ सकती है और बहुत तेजी से फैल सकती है। इसीलिए ये नहीं समझना चाहिए कि अभी भी कोविड फटीग क्योंकि हम लोगों में है, इसीलिए हमारे सावधानी बरतने की जरूरत नहीं है। सावधानी उसी तरह बरतने की जरूरत है जो पहले से थी। सही, सही है कि दफ्तर शुरू हो गई है, कुछ काम पे जाना पड़ेगा, पर मास्क पहनना, खिड़कियां खुली रखना, पंखा चलाना, आपको जितनी सोशल डिस्टेंसिंग जितनी रखने के लिए बताई जा रही है उतना रखना, बारी बारी में लोगों को दफ्तर बुलाना, ये सब हमारी अभी भी करने की जरूरत है। इसके बिना इस पे कंट्रोल नहीं होगा जब तक ना वैक्सीन आएगा। अब दो खबर आपको देना चाहते हैं, एक तो है कि वैक्सीन की और दूसरी दवाइयों की।
अभी वैक्सीन ट्रायल्स बहुत जगहों पे चल रही है, उसमें कुछ जगहों पे वैक्सीन ट्रायल्स रोक दी गई है क्योंकि कुछ उसमें एक दो केसेस ऐसे आए, नजर आए जिस पे लगा कि एडवर्स रिएक्शन हो रहा है। ये हमेशा वैक्सीन ट्रायल्स पे होता है, तो कोई अनोखी चीज नहीं है, ये तो होता रहेगा। इसीलिए सेफ्टी ट्रायल्स की जाती है क्योंकि जो आपके तीस चालीस हजार लोगों को वैक्सीन अगर देते हैं तो उसमें से एक दो को असर पड़ेगा, इसलिए नहीं कि वैक्सीन की वजह से, और किसी वजह से भी बीमार पड़ सकते हैं, पर क्योंकि वो वैक्सीन ट्रायल में है इसीलिए जरूरत यह है कि शनाख्त करना कि वैक्सीन की वजह से हुआ या और किसी वजह से हुआ। तो ये तो चल रहा है, जॉनसन एंड जॉनसन का ट्रायल इस वक्त रोक दी गई है। पर वैक्सीन ट्रायल्स में सबसे बड़ी बात जो ये है कि कैसे की जाएगी, कौन कर रहा है, उसकी विश्वसनीयता कितनी है, कितनी रिलायबल है ये, और इनको कब डोज दिया गया, कब उसकी एंटीबॉडीज टेस्ट किया, कब उसकी आप रिपोर्टिंग करेंगे दूसरे डोज देने के लिए। ज्यादातर वैक्सीन इस वक्त टू डोज वैक्सीन है। इन सब के लिए कम से कम हिंदुस्तान में चल रहे वैक्सीन ट्रायल्स के बारे में जानकारी हमारे पास नहीं है। और सरकार की ये जो कोशिश है कि खबर को बाहर ना रखने देना, उसको ढक के रखना, उसको बताना नहीं, जो ट्रांसपेरेंसी की जरूरत है उसकी काफी अभाव देखने को मिल रहा है। और अभी तो कम से कम हेल्थ मिनिस्ट्री हेल्थ के बारे में बात करना शुरू किया, पर अभी भी वैक्सीन ट्रायल्स पे ट्रांसपेरेंसी नहीं है, कौन कब कैसे ये ट्रायल्स की जाएगी और इसकी जांच कौन करेगा कि ये सचमुच ये रिजल्ट सही है, कौन सी लेबोरेटरीज है जिस पे रिजल्ट्स देखी जा रही है। तो सिर्फ ये नहीं कि आपने टीका दे दिया, टीका के बाद खून जांचनी पड़ेगी ये देखने के लिए एंटीबॉडीज उसमें पैदा हो रहा है नहीं हो रहा है। वैक्सीनेशन का मतलब तो यही है ना। तो ये जो चीजें है ये अगर वैज्ञानिक तरीके से नहीं होगा, हार्ड एविडेंस के जरिए नहीं होगा, तो वैक्सीन बैकफायर कर सकता है, क्योंकि ये हो सकता है वैक्सीन से प्रॉब्लम्स हो। इससे ज्यादा संभावना ये है कि वैक्सीन नाकाम हो, इसीलिए वैक्सीन के ऊपर लोगों का विश्वास उठ जाना। आखिरी बात आपको ये बताना चाहेंगे कि अभी भी जो दवाई सही साबित हुआ जिससे कुछ फल निकला है, उसको डेक्सामेथासोन कोर्टिकोस्टेरॉइड्स ग्रुप जो है उसमें फायदा हुआ है, जिनकी लंग की इन्फ्लेमेशन काफी है तो उनमें ये फायदा हुआ है, खास तौर से जो हॉस्पिटल्स में है, ऑक्सीजन में है, ये तो वेंटिलेटर पे है, उनमें काफी फायदा हुआ है। पर और जितने दवाइयों की बात की गई है, हमने भी इसकी चर्चा की, रेमडेसिविर की बात की पहले, रिटोनवार, लोपिनवार जो एंटी एड्स ड्रग्स थी उसकी बात की, इंटरफेरॉन्स जिसकी आप एंटी इंफ्लेमेटरी एक्शन है उसकी बात की, टोसिलिजुमाब वगैरह इस तरह की जो एंटी इन्फ्लेमेटरी दवाई है इसकी बात की, इनमें से कोई भी अभी तक अच्छा फल नहीं लाया, मतलब इस पे कोई कामयाबी हमें नहीं मिली। डब्ल्यू एच ओ के बड़े पैमाने में जिसको कहते हैं सॉलिडारिटी ट्रायल्स हुए हैं, और उस सॉलिडारिटी ट्रायल्स में हाइड्रोक्लोरोक्विन से लेकर रेमडेसिविर सभी नाकाम निकले। खास तौर से रेमडेसिविर जिसके बारे में काफी चर्चा हुई थी एक बार, काफी चर्चा इसलिए हुई थी कि चलो एक दवाई मिल गया जिससे शायद हम कुछ हद तक इसको सॉल्व कर पाएंगे, वो एकदम फेलियर निकला है। और इसीलिए गिलियड साइंस जिसकी ये दवाई है उसकी शेयर प्राइस बढ़ने के अलावा और कोई फायदा इस पे नजर नहीं आया। हम इसकी चर्चा कर चुके हैं कि इसका जो, जो क्लिनिकल ट्रायल्स की फिगर्स इन्होंने दी थी, गिलियड ने दी थी अपनी उनकी की गई क्लिनिकल ट्रायल्स की, तो उसकी भी बहुत कामयाबी हमको देखने को नहीं मिला था, थोड़ा सा कामयाबी देखने को मिला था, वो भी बड़े पैमाने जब ट्रायल्स हुआ तो उसमें वो लगा, वो फिर आंकड़े साफ है कि वो सही नहीं था, वो सिर्फ एक्सीडेंटल थोड़ा सा था, छोटे सैंपल साइज में ये होता है, बड़े सैंपल साइज बनाते हैं तो सही तस्वीर ज्यादा आने की संभावना होती है, छोटे संख्या में आप करते हैं तो एक्सीडेंटली कुछ कमोवेश हो जाता है, उससे कुछ साबित नहीं होता। पर दुख की बात हमारे लिए ये है कि अभी तक जो सीरियस केसेस है उसको हम ट्रीट कर सकते हैं, उसको ट्रीट करने के लिए और भी दवाइयां धीरे-धीरे आ रहे हैं, पर वो इसीलिए कि वो covid-19 या वायरस के ऊपर जो है इसकी इनके आक्रमण नहीं है, पर बॉडी का जो रिएक्शन है उसको कम करने के लिए एक ये, ये चीजें covid-19 की जो सीरियस केसेस है उनको हम धीरे-धीरे कम कर सकते हैं, बचा सकते हैं। इसका मतलब जो बॉडी का रिएक्शन है covid-19 के खिलाफ उसको अगर हम कंट्रोल करें तो लगता है संख्या, मृतकों की संख्या काफी कम होएगा। और ये भी सही है कि अब जो अस्पताल की जो रूटीन्स है हम ज्यादा अच्छी तरह समझ रहे हैं covid-19 को कैसे ट्रीट करना चाहिए, इसलिए भी संख्या कम हो रही है। पर यह बात जरूर है कि एंटी इन्फ्लेमेटरी दवाई कोर्टिकोस्टेरॉइड्स पुरानी दवाई है, सस्ते दवाई है, वो कामयाब है और जितने महंगे दवाइयों की बात हो रही थी वो कामयाब नहीं निकले। रही बात एक सिर्फ आखिरी बात, ट्रंप की जो दो दवाइयों की बात हो रही थी उस पे एक दवाई था कि जिसको कहते हैं मैब्स। ट्रंप की रिसेंट जो हॉस्पिटलाइजेशन हुई थी उस पे एक दवाई की बात की गई थी जिसको कहते हैं मोनोक्लोनल एंटीबॉडीज। उनको दो मोनोक्लोनल एंटीबॉडीज की कॉकटेल दिया गया था। मोनोक्लोनल एंटीबॉडीज वो है जो हमारे शरीर में पैदा होता है किसी भी इंफेक्शन के खिलाफ, उससे अगर चुन के तो सबसे अच्छे एंटीबॉडीज हमें लगे, उसको अगर कल्चर किया जाए, उसको बढ़ाया जाए, उसका संख्या ज्यादा पैदा किया जाए बायोलॉजिक प्रोसेस से, तो उसको अगर हमारे शरीर में दिया जाए तो वो जैसे वो तब क्या करता है कि जो हमारे वायरस है उसके खिलाफ वो लड़ सकता है, जैसे हमारे शरीर के अंदर एंटीबॉडी भी लड़ता है। तो क्योंकि वो स्पेसिफिक है, उसका शक्ति जैसे प्लाज्मा ट्रीटमेंट वगैरह से कई गुना, हजार गुना ज्यादा वो हो सकता है। और इसीलिए मोनोक्लोनल एंटीबॉडीज पे आशा है कि वो शायद बीमारी को कंट्रोल करेगा। पर मोनोक्लोनल एंटीबॉडीज की कीमत बहुत है, बहुत मात्रा में पैदा करना आसान नहीं है, और इसीलिए बड़े पैमाने में मोनोक्लोनल एंटीबॉडीज को मुहैया कराना लोगों के पास ये शायद संभव नहीं है, खास तौर से गरीब मुल्कों के लिए, गरीब जनता के लिए ये शायद नहीं हो पा हो पाएगा। तो मोनोक्लोनल एंटीबॉडी हो सकता कामयाब हो, उसकी क्लिनिकल ट्रायल शुरू हुई है, क्योंकि ट्रंप का एक केस से कोई चीज साबित नहीं होता है, पर इसको लगता है हमें देखना पड़ेगा, अगर सफल होता है तो किसको मिलना चाहिए ये हमें देखना पड़ेगा। क्या जो सबसे ज्यादा बीमार लोग हैं उनको मिलना चाहिए, इसके बाद क्या अस्पताल में जो आपके फ्रंटलाइन वर्कर्स उनको मिलना चाहिए, ये एक बहुत बड़ा सवाल होगा। ये तो उन लोगों को मिलेगा जिनके पास पैसे हैं, जो इसको खरीद सकते हैं, और आम जो लोग इस बीमारी के खिलाफ सबसे ज्यादा लड़ रहे हैं उनके हाथ में शायद ये ना पहुंचे। तो ये शायद इस तरह के बहुत सारे सवाल covid-19 में आते रहेंगे, और इसीलिए covid-19 की चर्चा हम जारी रख रहे हैं, क्योंकि इसमें कोई दो राय नहीं है कि ये पब्लिक हेल्थ के तौर पे हमारे सामने सबसे बड़ी चुनौती है जो हमारी जिंदगी में हमने फेस की है, और ये चुनौती अभी भी चल रहा है और चलेगा। धन्यवाद। देखते रहिएगा NewsClick, और हमारे वेबसाइट पे भी आके हमारे न्यूज जो NewsClick में जो चार्ट्स देते हैं हम, उसको भी देखिएगा, इस covid-19 के प्रभाव कैसे बढ़ रहा है, कैसे चल रहा है, इसको समझने के।